नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है नीटू मैं वाफरी साथ सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आपके अपने यूटूब चैनल बैस्ट्राइटिशने दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं कि जो महिलाओं को स्रेत पर्दर की यानि कि जो सफेद पानी गिरता है जिसको हम लिउकोरिया बोल देते हैं इस बिमारी का क्या इलाज है आयरवेदी की दोस्तो जो मैं आपको नुश्का बताऊंगा उसका 1% भी साइड इफेक्ट नहीं है 100% उसका रजहट है सबसे बड़ी बात ये है कि वो बिल्कुल फरी का है आप अपने हाथों से दवाई बना सकती हो अपने गर पर और इस बीमारी को जड़ से खतम कर सकती हो दोस्तो पहले आप जान लीजे कि लूकोरिया यानि कि सफेब पानी होता क्या है बहुत सारे डिस्चार्ज होता है सफेद कलर के पानी का उसका कलर Дोस्तो डिफरेंट ढिफरेंट भी हो जाता है बहुत सारी फिमेल्स ऐसी होती है जिसको फिला देखने को मिलेगा बहुत सारी फिमेल्स ऐसी होती जिसको इस पानी के अंदर बहुत ज्यादा बदबू मिलेगी बहुत सारे फिमेल्स ऐसी हो तो यह की बदभू नहीं आएगी और कभी-कभी इस पाने के साथ रखत भी आ जाता है इसका दोस्तों डिसएडवांटेजिज क्या है यह बिमारी क्यों है क्योंकि इसकी वज़े से हर महिला का सौंद्रय चीन जाता है जाता है ज़यसे कि उसकी कमर में परहस हो जाता है उसके इन्दर केलिशियम की कमरी हो जाती है उसका जो यूटरस होता है जो उसका गरबाश्य होता है उसके अंदर कमजोर ही आ जाती है वगर वगर अब बहुत सारे फिमेल्स प्रोब्लम दोस्तों इस बिमारी के थरू आ जाती है जिसको भी यह फिमेल्स को यह प्रोब्लम होती है अब दोस्तों इस प्रोब्लम का आइरवेदिक में है मैंने बहुत सारे पहले भी बताया हैं लेकिंट मैं आज भी आपको बता रहा हूं बहुत-सारे फिमेल्स ऐसी होती जो данी जो की डोक्टर के पास नहीं जा सकती हैं गरवालों को भी नहीं बता दे लेकिन उनके अंदर आहिस्ता हिस्ता करके बहुत बड़ी विमारी बन जाती है इसके दोस्तों बहुत सारे बहुत सारे फिमेल्स ऐसे होती है जो छोटी उम्र में योन संबंद बना लेती है या फिर ज्यादा गरबपात करवा लेना या पिर ज्यादा जो यह अनुवांटिड वेगर यह टेबलेट आती है इनका शेवन करना जो कि गरब रुण तो टेबलेट होती है और भी खानपान कि वजय से यह प्रोब्लम हो जाती है अब दोस्तों इसका इलाज क्या है जो आप घर पर कर सकते हो बिल्कुल आसान है और इसका रेजल्ट आपको बहुत जल्दी देखने को मिलेगा आपको करना क्या होगा जो सिंगाडा होता है जिसको आम कट्टू बोल देते हैं कि सुखे हुए सुखे हुए दो सिंगाड आप अंसारी के दुकान से ले आई है और उसको पानी से बरे हुए मटके के अंदर दोनों सिंगाडों को आप डाल दीजिए उसके अंदर आप डालने के बाद रात बर उसको भीगा रहने दीजिए सुबह उठने के बाद दोनों सि बन गई है उसके अंदर आपने मिश्री मिलानी है मिश्री कौन सी जो धागे वाले मिश्री होती है मोटी मिश्री हम जिसको बोलते हैं अपने सवाग अनुसार आप कितनी भी मिश्री आप उसके अंदर मिला सकते हो जो आपने कट्टू के है जो पीस कर जो पाउडर हा बनाया कुछ भी नहीं खाना पानी तक नहीं पिना सुवे सुवे खाली बेट उसको खा लीजिए उपर से एक गिलास गाएं का मीठा किया हुआ दोध पी लीजिए और ऐसा आप लगातार कितने भी दिन तक कर लीजिए दोस्तों मैंने बड़ी आराम से बताया आपको बड़ी जब़ी आराम होगा इस बीमारे से आपको हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाएगा और भी मैंने बहुत से आसान से नुषके बताया है पिछली वीडियो भी आप देख सकते हो इस बीमारे का इलाज नहीं है अगर आप ये नुषका अपना नेते हो तो आपको 100% आराम मिलेगा सेंगिन बात दोस्तों ये है कि इस नुषके काउप्यों करते हैं आपको थोड़ी सी चीजों के परेज करने होगे जैसे कि तली होई चीजे थोड़ा सा योन संबंद आप कम बनाएए या करिजे ये टेबलेट वेगरा जो होती है अगर अपनी नो तो ये मत लीजिए और जो फास्ट फूट की चीजे है वो मत खाईए खटाई मत खाईए चाय पीना आप कम कर लिजिए आपकी ये वीमारी डेफिनेटली खतम हो जाएगी और बड़ा ही आसान ये नुश्टा है तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं तक था आसा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आगा तो वीडियो को लाइक और शेर जरूर कीजेगा और मेरी आप शेक रिक्वेस्ट है कि और अच्छी जिसका नाम है www.rambanilas.com वीडियो के नीचे हैं उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूगा उस वेबसाइट का अगर वहां आप उस वेबसाइट पर जाते हो तो आपको मिलेंगे सभी बिमारियों के लाज हिंदी में सुध हिंदी में ताकि आप अच्छे से समझ सको म मैंने इसलिए ये वेबसाइट बनाई है तो थैंक्स वराचिंग दोस्तों मिलते हैं कले एक नई वीडियो एक साथ तब तक के लिए वाए वाए हम इस सीरीज को ऐसे ही चालों रखेंगे आप बने रहे हैं हमारे चैनल के साथ